बतन का भ्यास 2.5 सेंटिमीटर हो जाने पर मश्रूम की तुड़ाई की जाती है। बतन के भाग को चाकू से काट कर अलग कर दिया जाता है। तुड़ाई के बाद मश्रूम को अधिक समय तक हवा में रखने पर ये भूरे हो जाते हैं जिससे इने बाजार में अच्छा मूल्य नहीं मिल पाता। पॉलिथीन बैक्स में पैक करें। बैक्स में हवा आने जाने के लिए दो से तीन छेद कर दें। देश के कई हिस्सों में किसान इसी विथी से मश्रूम का उत्पादन करके अच्छी आमदनी अर्जित कर रहे हैं। झालते हैं। झाल झाल